सो ये रहा क्लोज पैसेज आप सभी की स्क्रीन पे। फर्स्ट स्टेप क्या होता है जब भी किसी क्लोज पैसेज को सॉल्व करते हैं? क्लोज पैसेज को सॉल्व करने का फर्स्ट स्टेप होता है स्किमिंग। चले तो इस पूरे के पूरे पैसेज को स्किम कीजिए और मुझे बताइए किस बारे में बात हो रही है। What is the author talking of? Author किस बारे में बात कर रहा है? हाँ जी, आपके पास डेढ़ मिनट है इस पूरे के पूरे पैसेज को स्किम करने के लिए। Skim it. हाँ जी, किस बारे में बात हो रही है? W W W, world wide web की बात हो रही है। कैसे हुआ इसका, कैसे आई, क्या क्या चैलेंजेस आए, क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, पूरा का पूरा जर्नी बताई गई है डब्ल्यू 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 के आने की। आज आधी से ज़्यादा दुनिया ऑनलाइन है। जब शुरू हुआ ये और आज तक का सफ़र, पूरा का पूरा सफ़र ऑथर ने इस छोटे से पैसेज में बताने की कोशिश की है। क्या आप लोग स्किमिंग करके ये बात समझ पाए थे? I hope yes, many of you have must have understood it. चलो, first question on your screen, ये रहा आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे, बताइए क्या आंसर होगा। थर्टी ईयर्स अगो, तीस साल पहले टिम बर्नर्स ली और जो उनके साथी थे और जो उनके कलीग्स थे, तीस साल पहले टिम बर्नर्स ली और जो उनके साथी थे सर्न पे, ये एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, उन्होंने एक प्रोजेक्ट बन स्टार्ट किया। वो प्रोजेक्ट क्या कर रहा था? वो इन्फॉर्मेशन को क्या कर रहा था इंटरनेट से, क्या क्रिएट किया उन्होंने? Information retrieval service. Retrieval means to get something back, to get something back from something. Recovery का भी मीनिंग क्या होता है? किसी से कोई चीज़ निकाल लेना, टू गेट समथिंग बैक, इसका भी मीनिंग सेम होता है। रिडेम्पशन वर्ड का मीनिंग क्या होता है? किसी को बचा लेना, the act of saving someone, आपने क्या किया, किसी को बचा लिया किसी सिन से, किसी पाप से, फ्रॉम सम सिन, उसको क्या बोलते हैं? रिडेम्पशन। तो सी तो नहीं आ सकता, ए और बी क्या है, आपस में सिनोनिम्स हैं, तो आंसर क्या होगा? Answer is option number D, only A and B. कितने लोगों का ठीक निकला? I hope many of you have given the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आंसर दीजिए। अ की रीजन, की रीजन का मतलब क्या है? Important reason for the web's growth. Web की ग्रोथ का एक इंपॉर्टेंट रीजन क्या था? क्रिएशन के पीछे। कहने से पॉजिटिव टोन का वर्ड आएगा क्योंकि किसी चीज़ की ग्रोथ के पीछे रीजन जो होगा वो अच्छा होगा। साइनसिज्म जो होता है एक नेगेटिव वर्ड होता है, इसका मीनिंग क्या होता है? स्केप्टिसिज्म, डाउट होना किसी चीज़ के प्रति, हर कोई सेल्फिश है, इस थॉट प्रोसेस से आगे बढ़ना, हर किसी को लेके डाउट करना, उसको हम क्या बोलते हैं? स्केप्टिसिज्म। गलत हो गया। आइडियलिज्म, आइडियलिज्म बिल्कुल सही है, आइडियलिज्म मीन्स आइडिया, जो उसके क्रिएशन के पीछे आइडिया था, बिल्कुल सही है। एक्सपोनेंट वर्ड का मीनिंग होता है एक ऐसा इंसान जो किसी चीज़ को सपोर्ट करता है, लोगों को उसके फ़ायदों के बारे में बताता है। A person who tries to persuade people, लोगों को मनाने की कोशिश करता है किसी चीज़ के लिए और उसका सच्चाई बताता है, मेरिट्स बताता है, तो ये तो आउट ऑफ कंटेक्स्ट हो गया। तो answer is what? Option number C, only B. तो एक जो की रीज़न था इसकी ग्रोथ का वो क्या था? जो आइडिया था वही सबसे बड़ा रीज़न था इसकी ग्रोथ का। आइडिया इतना ज़बरदस्त था कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये ग्रो करता हुआ चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए आंसर क्या होगा। बर्नर्स ली कहते हैं जो आइडिया था वो क्या था कि वेब को क्या होना चाहिए। आइडिया क्या था कि वेब को क्या होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे ना जो वर्ड आएगा वो एडजेक्टिव आएगा। इस वाले क्वेश्चन को आप पार्ट ऑफ स्पीच से कर सकते हो। वेब को कुछ होना चाहिए, जो शब्द नाउन के बारे में बताता है वो एडजेक्टिव होता है। इसका मतलब यहाँ पे एक एडजेक्टिव आएगा। पार्टिसिपेशन, इन्वोल्यूशन दोनों के दोनों नाउन्स होते हैं। पार्टिसिपेशन का तो मीनिंग होता है किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करना, इन्वोल्यूशन का भी मीनिंग वही होता है किसी चीज़ में इन्वॉल्व होना।
इन्वॉल्वमेंट इन समथिंग, तो ये दोनों नहीं हो सकते। आइडिया क्या था कि वेब को कैसा होना चाहिए, वेब को पार्टिसिपेटरी होना चाहिए। पार्टिसिपेटरी वर्ड का मीनिंग क्या है? ऐसी अपॉर्चुनिटी देना जिसमें सब लोग पार्टिसिपेट कर पाएँ। बिल्कुल सही है। Answer is option number D, only C. I hope आप लोगों के आंसर्स ठीक निकल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, कॉन्सिक्वेंटली, कॉन्सिक्वेंटली का मीनिंग क्या होता है? As a result of that, कारणवश। कॉन्सिक्वेंटली मतलब as a result of that, ना केवल एक बच्चा सारी इन्फॉर्मेशन ले सकता है, कहाँ से? दूर बैठे हुए एक बच्चा सारी इन्फॉर्मेशन ले ले। फार अवे मीन्स दूर बैठा हुआ बच्चा, रिमोट मीन्स दूर दूर प्लेसेस पे बैठा हुआ बच्चा। प्रॉक्सीमेट का तो मतलब नज़दीक होता है, पास बैठा बच्चा नहीं, दूर बैठा हुआ बच्चा भी सारी इन्फॉर्मेशन ले सके, ये मकसद था इंटरनेट का। तो answer is option number B, only A and C. Next one, the webs क्या? स्कर्फ का तो मीनिंग होता है डैंड्रफ एक तरीके से, फ्लेक्स फॉर्मिंग ऑन स्किन, वो जो फ्लेक्स परत बन जाती है स्किन के ऊपर उसको बोलते हैं स्कर्फ। तो ये तो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गया। स्केल और कंपास का मीनिंग होता है साइज। तो जो वेब का साइज था और जो उसकी ग्रोथ थी वो सारी की सारी उसके साथ बहुत सारे चैलेंजेस आए। Answer is option number C, only B and C. Next one, the most dangerous threat, सबसे ज़्यादा खतरनाक जो चीज़ें आई वो कहाँ से आई? इमेनेट, इमर्ज, दोनों सिनोनिम्स हैं। जनरेट हुई मतलब। लॉज का तो मतलब होता है फाइल करना कंप्लेंट, फाइल अ कंप्लेंट को बोलते हैं lodge a complaint. File a complaint को क्या बोलते हैं? लॉज अ कंप्लेंट। तो लॉज तो नहीं आ सकता, तो आंसर क्या होगा? Option number A, only A and B. तो सबसे ज़्यादा खतरे जो थे वो कहाँ से आए? स्टेट स्पॉन्सर्ड ग्रुप से आए जो फेक न्यूज़ को स्प्रेड कर रहे थे टू डैश अदर कंट्रीज, दूसरी कंट्रीज को क्या करने के लिए?
इसको टोन से कर सकते हो। बताओ यहाँ पे पॉजिटिव वर्ड आएगा या नेगेटिव वर्ड आएगा? फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है तो दूसरी कंट्रीज क्या होंगी? नेगेटिव वर्ड आएगा। बताओ कौन कौन सा वर्ड नेगेटिव है? डीस्टेबलाइज का मतलब क्या होता है? डिस्टर्ब करना। बटरेस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? स्ट्रॉन्ग बनाना, सपोर्ट करना। अनसेटल का मीनिंग भी क्या होता है? डिस्टर्ब करना। तो फेक न्यूज़ क्यों फैलाई जा रही थी? जिससे कि दूसरी कंट्रीज डिस्टर्ब हों। Option number B, only A and C. A और सी आंसर्स हैं। मुझे स्कोर बता दो क्लोज पैसेज में क्या क्या स्कोर आया। One two three four five six seven, seven questions किए क्लोज पैसेज में। What are your scores everyone in this cloze passage?